अगर आपका सवाल है कि बैंक मैनेजर की सैलरी कितनी होती है तो आज का एब वीडियो लाश्ट तर्थ जरूर देखे इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं बैंक मैनेजर सैलरी इन इंडिया की यहनि इंडिया में एक बैंक मैनेजर को कितना सैलरी मिलता है तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं bank manager के कारियों के बारे में यानि एक bank manager को क्या-क्या कारे करनी होते हैं एक bank manager का कारे होता है bank के करमचारियों यानिक employees को manage करना सभी banking प्रक्रियाओं की देख रेक करना budget तयार करना और उसका visualization यानिक analysis करना इसके अलावा अनिकार करने होते हैं bank manager को तो चलिए बात करते हैं salary के बारे में देखे salary अलग-अलग bank को में अलग-अलग होती है यानि कि salary bank to bank vary करती है salary government bank की अलग होती है private bank में salary अलग होती है इसलिए बात करते हैं average salary की bank manager की जो average salary है वो है 65,250 रुपीज पर मन्त यानि कि 55,250 रुपए प्रतिमाह की ये एक एबरे सेलरी है इस चीज का ज़ूर ध्यार नखें अब हम बात करते हैं अलग-अलग बैंकों में बैंक मेनेजर की सेलरी के बारे में बात करते हैं SBI यानि कि State Bank of India में बैंक मेनेजर की सेलरी के बारे में SBI में जो बैंक मेनेजर की सेलरी है वो है एप्रॉक्स 70,000 रुपीज पर मन्त यानि कि 70,000 रुपए प्रतिमाह की लगभग ठीक है बात करते हैं RBI यानि कि ज़र रुपाय को फिर इंडिया में बैंक मेनेजर की salary के बारे में RBI में बैंक मेनेजर की salary है वो है Approx 80,000 to 1 लाग रुपीज पर मन्थ यानि की लगबग 80,000 से 1 लाग रुपे प्रतिमाह की हो सकती है RBI में salary डिपेंड करती है post and आपके area पर और आपके experience पर इसके अलाव बैंक करमचारियों को आने सुभधाय भी दी जाती है सरकार की तरब से और प्राइबेट रैंकों में भी सुभधाय मिलते है हमारे वीडियो आपको कैसा लगा comment box में लिखे अगर आप एक सभी informative वीडियो देखते रहना चाहते हैं झालाव झालाव प्राइबेट कर दो देखते हैं